उम्शंति यदि आप आसानी से लोगों के प्रभाव में आ जाते हैं, तो इससे आपके इमानदार रहने के योगिता कम हो जाएगी यानि इमोशनली दूसरों के प्रभाव में आ जाते हैं, तो आपके इमानदार रहने के योगिता कम हो जाएगी दूसरों को आपसे सत्यता की वैसी अनुभूती नहीं होगी और आपके परस्पर संबंदों में भी प्रेम की भावना नहीं होगी इससे वह स्वार्थी प्यार, जूठा प्यार दिखाई देगा यदिपी ऐसा जूठा प्यार, बिल्कुल प्यार न होने से बेहतर है से कम इतना तो सुनिषचीत होता है, कि आप बिल्कुल सुखे नहीं है यदिपी ऐस्पस्ट है कि ये सच्चा प्यार नहीं है यानि किसी की बातों में आ जाना, किसी के प्रलोबन में आ जाना, किस के बहकाव में आ जाना और किसी का बन जाना, तो दूसरे व्यक्ति को ये मैसूस होगा, कि ये व्यक्ति मेरा नहीं है, किसी और का है, किसी और तरफ आकरसित होता है, किसी और के महिमा करता है, किसी के और के कहन में चलता है, इसलिए अपने emotional अस्तर को संतुलित रखने के लिए, emotional means IQ, body का स्तर means EQ, ये दोनों के balance को रखने के लिए SQ, यानि आध्यात्मे का स्तर अपना पहुचा रखना बहुत जरूरे है, और इसके लिए प्रती दिन गहराई से, राज योगा meditation की practice करना बहुत जरूरे है, प्रजापिता ब्रह्मा कुमार इस्वरविश विद्याले दुबारा कराए जाने है, राज योग के seven days course को करके, आप इन सभी बातों की गहराई को जान सके, ओम, शान्ति, बहुत बहुत शुपूद।